मार्च माह 2024 से जून 2024 तक का समय व्रश्चिक राशी के लोगों के लिए कैसा होने वाला है जैम आतादी दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे योट्यूब चैनल में और आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगी व्रश्चिक राशी के लोगों के लिए चार महिनों के राशी फल के बारे में, यानि जून तक का जो समय है, जो अर्ध मासिक फल के नाम से होता है, यानि जो आधा वर्ष समाप्त होगा, तो यहां जून महिने की 30 जून तक का समय आपके लिए कैसा होने वाला है, इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे, हर एक ग्रह के बारे में, कि वो ग्रह आपको क्या देगा, करियर, व्यपार, व्यवसाय, नौकरी, प्रेम, व्यवाहिक जीवन, सिक्षा, स्वास्त है, हर एक चीज के बारे में, और वीडियो के अंत में उपाय के बारे में भी, तो वीडियो को लास तक देखें, अगर चैनल पर के जोड़ जाएं चैनल के साथ तो देखे व्रेश्चिक राशी मंगल की राशी है और आठवे स्थान पर आती है कालपुरुष कुंडली में आठवे स्थान की राशी मानी गई है मंगल आपकी राशी के स्वामी होते हैं तो यहां ग्रहों की इस्तिथी अगर आप देखें तो व्रेश्चिक राशी के लोगों के लिए देव गुरु ब्रहस्पती एक माई तक आपके छटे भाव में यानि की मेश राशी में प्रवेश करेंगे एक माई तक तो आपके चटे भाव में हो गए गुरु और एक माई के बाद आपके सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे जहां से वो पहले तीसरे और आपके ग्यारवे भाव को देखेंगे यानि लगन को देखेंगे थर्डा उसको देखेंगे और आपके लाब के भाव को द एक दूसरे के बिलकुल आपोजिट साइड होंगे शनी जो ये आपके तीसरे और चौते भाव के स्वामी है और चौते भाव में रहेंगे पूरे वर्ष रहने वाले हैं क्योंकि दो हजार पच्चीस तक ये शनी जो है अपनी राशी कुम्ब राशी में रहेंगे तो आपके चौते भाव में कुम्ब राशी में शनी पूरे वर्ष विराश मन रहने वाले हैं 15 मार्च तक ये आस्थ हैं 15 मार्च को उदय हो जाएंगे और बाकी ग्रह आपके राशी के स्वामी मंगल देव हो गए और साथ में शुक्र भी हो गए बुद्ध भी हो गए और यहां सूर से निकलेगा वो क्या निकलेगा ये भी हम जानेंगे तो सबसे पहले करियर के बारे में जान लेते हैं कि आपके लिए करियर का समय कैसा रहेगा तो सबसे पहले चीज तो गुरु ब्रस्पती जो हैं चटे शनी की हम यहां बात करेंगे क्योंकि शनी आपके चौथे भाव म चौथा भाव और यहाँ से उनकी जो तीन दरस्टियां जा रही है एक तो छटे भाव पर जाएगी चौथे भाव में बैट कर तीसरी दरस्टि तो छटे भाव पर गई आपके दसम भाव पर भी जाएगी तो ये जो द्रस्टी है ये क्या होगा आपको अपनी नौकरी में इस्थिरता मिलेगी जो भी आप जॉब कर रहे हैं उसमें आपको इस्थिरता मिलेगी आप अपनी नौकरी में जमे रहेंगे तो आपके नौकरी के लिए शनी जो है वो काफी अच्छे हैं गुरू ब्रस्प प्राप्त करने के लिए होगा और साथ में नौकरी में भी आपको अच्छे रिजल्ट प्राप्त हो सकते हैं यानि पदोनती के भी आवसर बनते हुए आपको यहां दिखाई दे सकते हैं किसकी वज़ए से? गुरू की वज़े से व्यवसाइक रूप से भी अगर आप देखेंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि चौथे के सनी आपको अपने परिवार से दूर ले जाकर वैपार भी करने के लिए प्रेरित करेंगे तो चौथे भाव में तो कब से हैं अगर आप बाहर अपने परिवार से दूर रहकर काम कर रहे हैं वैपार कर रहे हैं तो आपके लिए अच्छे रिजल्ट बनेंगे अच्छे लाब आपको देखने को मिलेंगे और अगर अभी तक आप अपने परिवार के साथ रहकर कर रहे हैं तो आपके लिए जरूर कहीं न कहीं परिशानिया चल रही होंगी उतना ज़ादा आप प्रियास कर रहे होंगे उस परियास से आपको result प्राप्त नहीं हो रहे होंगे क्योंकि चोथे भाव में शनी का होना अभी आपको परिवार से दूर के कामों से परिवार से दूर रहकर जो काम करेंगे उनसे लाब दिलने वाला है इसके अलाबा अगर आप construction का का काम करते हैं उनके लिए भी अच्छे लाब मिलते हो दिखाई दे रहे हैं या फिर information technology का काम करते हैं सिक्षा जगत से जुड़े हैं तो वहां भी अच्छे लाब बनते हो दिखाई दे रहे हैं और जब मई में गुरू का राशी परिवर्तन होगा तो वैपारियों के लिए अधिक तर जा नया काम भी शुरू कर पाएंगे मई के बाद आप ऐसा कर सकते हैं उत्तम सफलता के योग बनेंगे आपके बहुत सारी जो महत्वक आंक्षाएं हैं वो पूरी हो जाएंगी तो उसलिहास से ये आपके करियर के लिए काफी अच्छा रहने वाला है बहुत अच्छा रहने दूसरी तरफ अगर हम आपके राशी के स्वामी मंगल की बात करें तो देखिए मंगल का जो गोचर है वो कैसा होगा 25 मार्श तक मंगल तीसरे स्थान में है ठीक है तो आपको प्रतिस्टा में व्रद्धी देंगे आपके भाई का भाई बहनों के दवारा सुख देंगे औ 23 एपरेल तक मंगल चोथे स्थान में होंगे तम माता को थोड़ी से स्वास्ते संबंदी परिशानिया हो सकती है और मित्रों से भी मत भेद हो सकता है तो वहाँ ध्यान रखें और पैतरक संपती में खास दोर से कोई भी पैतरक संपती को लेकर चीज़ चल रहे थी तो वहा एक जून तक पंचम भाव में संतान संबंदी परिशानी हो सकती है, संतान को पीड़ा हो सकती है, स्वास्ते खराब हो सकता है, सिक्षा में थोड़ा सा रुकावट आ सकती है, अगर आपके कुंडली में मंगल की स्थिति अच्छी होई तो इनमें राहत मिलेगी, लेकिन को मंगल को चाहिए मंगल क्या है पराकर्मी है मंगल को चाहिए काम करने को अच्छटे भाव में जाकर शत्रों का नाश कर देंगे कोट में विजय दिला देंगे नौकरी में भी अच्छा रिजल्ट देंगे तो वहाँ अच्छे रहेंगे, जून के महीने में बहुत अच्छे इस्ति थी, मंगल की रहेगी, उसे पहले मंगल थोड़ा सा परिशान कर सकते हैं, लेकिन आपके लिए व्यपार नौकरी के लिए मैं कहूंगी अच्छा समय रहेगा, चलिए अब हम बात कर लेते हैं आपके किसके बारे में, प्रेम जीवन के बारे में, विवाह जीवन के बारे में, परिवारिक जीवन के बारे में, तो प्रेम जीवन के अगर बात की जाए तो प्रेम के स्वामी कौन से ग्रह माने जाते हैं, प्रेम के स्वामी शुक्र भी है, प्रेम के स्वामी बुद्ध को भी आप कह सकते हैं बुद्ध भी हैं तो अब ये क्या करने वाले हैं अब देखे पंचम भाव आपका प्रेम का भाव है जहां राहु बैठे हुए हैं तो राहु क्या करेंगे क्या राहु यहां अच्छे हैं तो देखे राहु का काम है आपको प्रेम में कुछ कर गुजरने वा जब मंगल का गोचर पंचम में होगा राहो के साथ तब वो समयाब के लिए अच्छा नहीं होगा इस समयाबधी में अच्छे से ध्यान रखना है प्रेम जीवन के मामले में बहुत ज़ादा सतर कता आपको बरत्री होगी क्योंकि सारे दिक समस्याइं भी हो सकती है मानसिक टं रखना होगा लेकिन एक माई तक जो गुरु आपके छटे में है और एक माई को जब सब्तमभाव में गुरु आ जाएंगे तो सब्तमभाव किसका है विवाह का भी है तो यहां क्या होगा आपके मन पसंद व्यक्ति से आपके मन पसंद जो भी आप इस तरी हैं पुरुस है जिनसे आप प्रेम करते हैं जिनको आप पसंद करते हैं उनसे विवाह के योग भी बन जाएंगे तो उनसे विवाह के चांसिस भी आपको बनते हुए अच्छे से दिखाई दे रहे हैं तो यहां प्रेम के मामले में बहुत अच्छा समय आपके लिए रहने वाला है और विव कि विवाहा के योग कब बनेंगे तो वो एक मैई के बाद बनेंगे बहुत सुन्दर योग बनेंगे और मन पसंद तो साथ ही मिलेगा ही प्रेम भी आपका अच्छा रहेगा और साथ में जो विवाहित लोग हैं उनके लिए इस्तितियां जो हैं वो अच्छी रहने वाली हैं अब बात करेंगे हम यहां आपके लिए आपकी सिक्षा के बारे में कि आपकी सिक्षा के शेत्र में समय जो है वो कैसा रहने वाला है तो पंचम भाव में जो सिक्षा का भाव है वहां कोन बैटे हैं वहां बैटे हुए हैं राहु और यहीं रहने वाले हैं पूरे राहु ब्रह्म है लेकिन राहु बहुत बुद्धी मान भी है एक बुद्धी मान ग्रह माना जाता है राहु को देखकर ऐसे ही नहीं डरना है राहु आपकी बुद्धी को तेज बनाएंगे जो भी आप कुछ सोचेंगे समझेंगे पढ़ेंगे जानने की कोशिश करेंगे व तो सामान्य ग्यान की भी होगी, जिनको मैक्स में प्रॉब्लम थी, वो भी उसमें इंट्रेस्ट लेने लगेंगे, तो ये चीजें जो आपके साथ हो रही है, आपको उपनी सब्जेक्ट्स में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, लेकिन राहु ब्रहम भी हैं, राहु भटका आते भी बहुत हैं, तो बीच-बीच में आपका ध्यान भटकाने का काम भी करेंगे, चुनोतियां भी देंगे, दिमाग आपका तेज है, अनुसाशित रहकर काम करेंगे, पढ़ाई करेंगे तो ठीक है, चुनोतियां भी आएंगे, तो ऐसे में आपको बस थोड़ा सा ध् संभावनाई बनेंगी केसी भी प्रतियोगी परिक्षा में परिणाम अच्छे आने की सबसे ज्यादा संभावनाई आपके लिए मई के महीने से बनेंगी यानि मई और जून का महीना अच्छा रहेगा उच्छ शिक्षा ग्रहन करने के लिए भी विदेश जाकर पढ़ाई अपना पूरा करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जून के बाद का समय काफी अच्छा दिखाए दे रहा है तब आपके लिए अच्छा रहेगा अब बात करेंगे अब कौन सा हमारा टॉपिक बचा है अब हम बात करेंगे स्वास्था के बारे में क्या आपका जो स्वा विराजमान है देवगुरु परस्पती विराजमान है और शनी के उनपर द्रस्टी बनी हुई है तो क्या परिशानिया पाचन तंत्र पेट से जुड़ी समस्याइं हो सकती है पंचम भाव में यहां मीन राशी में जो राव की अपस्तिती है वो कोई संक्रमन भी आपको द दिहान रखते हुँ चलेंगे तो अच्छा रहेगा यानि स्वास्त है ठीक दिखाई दे रहा है बहुत बड़ी चीजे तो नहीं है लेकिन कई बार छोटी छोटी चीजें भी ज्यादा परिशान कर देती हैं तो उनको आपको थोड़ा सा सतरकता से आपको दिहान देना अब यहां हम उपाय की बात कर लेते हैं कि क्या उपाय आप कर सकते हैं क्या उपाय आपके लिए अच्छे रहेंगे अब मंगल की राशी है क्या करें शनी भी है आपके जो चौते भाव में विराजमान है अब यहां पंचम भाव में राहो विराजमान है तो गुरुवार क दिन गाय की सेवा शुरू कीजिए कि गाय की सेवा करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा ब्रस्पतिवार के दिन किसी भी स्टुडेंट को पठन पाथन सम्मंदी आप वितरन कर सकते हैं चीजें या फिर किसी को पढ़ा सकते हैं कोई आप कोई ऐसा व्यक्ति ऐसा बच्च जरूर करें